नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti IAS के इनडेप्थ श्रृंखला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। jalwayu Parivartan एक ऐसा शब्द जो वैश्विक चिंता का विषय कई दशकों से बना हुआ है, लेकिन आज जब इस दिशा में प्रयास वैश्विक रूप से किए जा रहे हैं और उन प्रयासों की परिणति संतोषजनक न हो और खबर ऐसी छपे कि क्या हम jalwayu Parivartan के खिलाफ लड़ाई हार गए हैं, तो मानसिक चिंता होना स्वाभाविक है। आज इसी खबर के इर्द गिर्द हमारी यह परिचर्चा केंद्रित होगी। आइए देखते हैं क्या है आज का विषय। शीर्षक है, क्या हम jalwayu Parivartan के खिलाफ लड़ाई हार गए हैं। इस शीर्षक को हम समझेंगे, आखिर क्यों ये लाइनें अखबारों की सुर्खियां बन रही हैं। सबसे पहले खबर देखेंगे, फिर देखेंगे ये चर्चा में क्यों है, फिर देखेंगे यदि ये हार है तो हार के वो कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जहां हम खुद को पराजित महसूस कर रहे हैं, jalwayu Parivartan क्या है, इसका अर्थ क्या है, कारण क्या है, इसके प्रभाव क्या है, साथ ही वैश्विक और राष्ट्रीय प्रयास इस दिशा में क्या हुए हैं उसको भी हम देखेंगे और अंत में हम एक अभ्यास प्रश्न आपके सामने लेकर आएंगे इस बात को देखने के लिए कि संदर्भ के प्रति आप कितने केंद्रित हैं। बात अगर खबर की करें तो खबर इंडियन एक्सप्रेस की है, जहां पर यह खबर है कि ahead of the COP 28 summit have we lost the fight against climate change. Climate change अर्थात jalwayu Parivartan के खिलाफ क्या हम लड़ाई हार गए हैं। ऐसे में जब cop-28 की बैठक दुबई में आयोजित होने वाली है, जब कोई महत्वपूर्ण बैठक आयोजित होने वाली होती है तो उससे पहले कुछ रिपोर्ट्स आती हैं और उन्हीं रिपोर्टों में कुछ ऐसी बातें उभर कर सामने आई हैं जो इस बात को इंगित करती हैं कि इस दिशा में जो प्रयास हो रहे हैं कहीं ना कहीं उन प्रयासों में कमी है, जहां हमारी हार को वो इंगित करते हैं। क्या वो कारण है? तो सबसे पहले हम देखेंगे ये चर्चा में क्यों है। चर्चा में इसलिए है कि आपको बताया गया cop-28 की बैठक होनी है यूएई में। आप देखेंगे दुबई शहर, दुबई शहर में यह बैठक आयोजित होने वाली है और आपको पता है कि हर वर्ष यह बैठक आयोजित की जाती है। इसी में पिछले माह में कई रिपोर्टें आई, कई अध्ययन के, अ, परिणाम सामने आए। उसमें एक रिपोर्ट ऐसी आती है जिसमें यह कहा गया कि 17 नवंबर की वो तारीख है जहां पर दैनिक औसत वैश्विक तापमान अर्थात एक दिन का वैश्विक तापमान जो है वो 2 डिग्री Celsius की जो सीमा है उस वृद्धि को लांघ जाता है, उसको क्रॉस कर जाता है और वो pre-industrial बेस लाइन को क्रॉस कर जाता है। pre-industrial base line एक सीमा निर्धारित की गई है जिसको कि इंडस्ट्रियल बेसलाइन इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम ये मानते हैं कि औद्योगिकीकरण प्रक्रिया जब शुरू हुई थी उसके बाद से, वैसे तो 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में औद्योगिक क्रांति हुई थी, लेकिन पर्यावरण के दृष्टिकोण से हम 1850 से 1900 के बीच के समय को लेते हैं और एक परिसीमा निर्धारित की गई दो डिग्री Celsius की। अगर इस वृद्धि को कोई दैनिक वैश्विक तापमान अगर लांघ गया तो ये अवश्य एक चिंता की बात है। तो इस वजह से ये चर्चा में है। अब बात जिस हार की हो रही है, जिस पराजय की हो रही है, हम देखते हैं कि किन क्षेत्रों में हमें असफलता हाथ लगी है। सबसे पहली बात आएगी एमिशन की, अर्थात उत्सर्जन की। जब भी global warming की बात आएगी, Climate Change की बात आएगी, तो हम उत्सर्जन की बात करेंगे क्योंकि हम उसी को कम करके इस दिशा में सफलता पा सकते हैं। IPCC ये कहता है कि vaishvik tapan स्तर अगर 1.5 degree Celsius की सीमा तक हमें रखना है, ये हमने एक स्टैंडर्ड तय किया था कि 2030 तक हम 2 डिग्री Celsius एक परिसीमा थी और एक थी 1.5 degree Celsius. अगर वृद्धि दर जो है 2 डिग्री Celsius तक रहती है तो थोड़ी सफलता मानी जाती है, लेकिन अगर 1.5 तक हम उसको सीमित करते हैं तो हम अपने लक्ष्य को पूरी तरह से प्राप्त करने में सफल माने जाएँगे। तो अगर हमें यह लक्ष्य प्राप्त करना है जो हमने एक आदर्श लक्ष्य निर्धारित किया 1.5 degree Celsius की सीमा, तो इसके लिए जो ग्रीन हाउस उत्सर्जन है अर्थात ग्रीन हाउस गैसों का एमिशन है, उसको हमको देखना पड़ेगा जो वर्तमान में एमिशन है उसमें कितनी कटौती करनी पड़ेगी। तो वर्तमान में जो एमिशन का रेट चल रहा है, जो उत्सर्जन की दर चल रही है, वो इतनी उच्च है, इतनी हाई है कि उसमें अगर तिरालीस प्रतिशत की कमी की जाएगी तब कहीं जाके हम उस लक्ष्य को अर्थात 1.5 degree Celsius तक सीमित रखने के लक्ष्य को प्राप्त कर पाएँगे। आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस समय यह लक्ष्य जो उत्सर्जन की दर है वो कितनी उच्च है। 2019 में जो वैश्विक उत्सर्जन है, अगर उसकी हम देखें, तुलना करें तो 56 बिलियन टन CO2 के बराबर है। यहां पर इस ग्राफ में आप देख सकते हैं 2019 में 56.4 बिलियन टन CO2 के बराबर है। अब 2030 तक अगर हमको 1.5 degree Celsius की सीमा को प्राप्त करना है तो इस उत्सर्जन को, इस एमिशन को 36 बिलियन टन तक सीमित करना होगा। लेकिन मौजूदा हालात क्या है, मौजूदा गति क्या है, मौजूदा रेट क्या है उत्सर्जन का, वास्तविकता यह है कि 2020 के अलावा कोई भी ऐसा वर्ष नहीं है जहां पर इस एमिशन रेट में कमी आई हो, बल्कि उल्टे इसमें वृद्धि देखी गई है। यहां ग्राफ में भी आप देख सकते हैं 2020 में कमी इसलिए आई क्योंकि ये कोविड का समय था, इस समय सारी औद्योगिक गतिविधियां ठप थीं, सारे इस तरह के वाहनों के संचालन एक तरह से ठप पड़े हुए थे, तो प्रदूषण और उत्सर्जन की दर मिनिमम थी। ऐसे समय में आप देखें कि जो कमी है, आप देखेंगे एमिशन गैप रिपोर्ट कह रही है कि 2019 से 22 में एक बिलियन टन की वृद्धि देखी गई। यहाँ आप देख सकते हैं 19 में 56.4 है और 22 में 57.4 है। तो ऐसे में जो CO2 के एमिशन की अगर हम उससे तुलना करें तो एक बिलियन टन की वृद्धि देखी जा रही है, जबकि इसको अगर हमें लक्ष्य को प्राप्त करना था तो इसमें कटौती की बात थी। 2030 तक अगर लक्ष्य की प्राप्ति करना है तो इस हिसाब से प्रतिवर्ष हमको 9 प्रतिशत की कटौती करना होगा, अन्यथा हम वो लक्ष्य नहीं प्राप्त कर सकेंगे। कोविड काल में जब सारी गतिविधियाँ ठप थी तब हम 4.7 परसेंट की कटौती हमको देखने को मिली थी। ऐसे में 9 प्रतिशत की कटौती करना कितना मुश्किल है, जब सारी औद्योगिक गतिविधियाँ बंद थी, सारे प्रदूषण के स्रोत बंद थे, तब उसमें 4.7 परसेंट की कटौती थी। ऐसे में सारी गतिविधियों के संचालित रहते 9 प्रतिशत की कटौती करना एक तरह से असंभव है। इसलिए इस सेगमेंट में हमारी फेल्योर हमको दिखाई दे रही है। वर्तमान गति के अनुसार हम देखें तो 2030 तक जिस स्पीड से हम चल रहे हैं, अगर ओवरऑल बहुत संयमित होकर चलते हैं तो दो प्रतिशत तक की ही कटौती करने में हम सक्षम हो पाएँगे। इस तरह से इस सेगमेंट में हमारी असफलता ज़ाहिर होती है। अगला जो सेगमेंट है वो है अनुकूलन परियोजनाओं की असफलता। अनुकूलन परियोजनाओं की असफलता का मतलब हुआ कि कुछ ऐसे अल्प विकसित देश जिन पर Climate Change का सर्वाधिक प्रभाव पड़ना है, उनको अपनी सुविधा के लिए कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने होंगे। अपने चारों ओर अगर समुद्र स्तर के बढ़ने से उनको खतरा है तो सी वॉल बनाना होगा। इसके अलावा उनको अर्ली वार्निंग सिस्टम मान लीजिए डेवलप करना है, तो इन सारी चीजों के लिए उनको आवश्यकता होगी वित्त की, और ऐसे में उनको वित्त मुहैया कराने का काम वैश्विक समुदाय का होगा, विशेष रूप से विकसित देशों पर यह भार आता है। इसके लिए समझौते भी हुए, पेरिस समझौते में भी इस बात को कहा गया, इस पर सहमति बनी। ग्लासगो में जो कॉप 26 हुआ उसमें भी इस दिशा में प्रयास किया गया। आप देखेंगे कि कॉप 26 में जो ग्लासगो में हुआ, एडाप्टेशन प्रोजेक्ट के लिए धनराशि दोगुनी करने पर सहमति बनी कि ऐसे देशों के सहायता के लिए हम जो एडाप्टेशन जो राशि है उसको दुगना कर देंगे। अगर यह कार्य हुआ होता तो यह राशि जो है 20 बिलियन डॉलर से बढ़कर 40 बिलियन डॉलर हो जाती। लेकिन मौजूदा परिस्थिति में क्या हालात हैं, क्या ये राशि बढ़ी, क्या ये राशि इसमें बढ़ोतरी हुई, इस पर अगर नजर डालें तो संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट है जिसमें बताया गया कि पिछले वर्ष इस राशि में वृद्धि तो दूर की बात है, 15% की कमी देखने को मिली। तो इस सेगमेंट में भी कहीं ना कहीं हमारी असफलता दिखाई दे रही है। विकासशील देशों की अगर संयुक्त आवश्यकता की बात करें, इस प्रकार के जितने देश हैं उनके संयुक्त जो उनको संयुक्त रूप से जिस जितनी राशि की आवश्यकता है, अगर उस मद की बात करें तो 215 बिलियन डॉलर प्रति वर्ष उनको चाहिए। लेकिन वर्तमान वित्त का जो लेवल ऑफ फ्लो है, जितना वित्त फाइनेंस उनको हो रहा है, जितना लेवल ऑफ फ्लो दिखाई दे रहा है मार्केट में, उसके हिसाब से अगर तुलना करें तो ये राशि 10 गुनी है, काफी ज्यादा है। तो यहाँ भी असफलता दिखाई दे रही है। इसके अलावा तीसरा बिंदु है कि loss and damage fund. Loss and damage fund का मतलब हुआ कि ऐसे देश जो इस प्रकार की आपदाओं से ग्रसित हैं, अगर वहाँ पर उनको नुकसान होता है तो उनकी सहायता के लिए एक ऐसा मद हो जो उनको उपमुहैया कराया जा सके। शर्म अल शेख मिस्र में है, जहाँ पर cop-27 हुआ था, आप देखे होंगे cop-27 पिछली बार हुआ 2022 में। तो वहाँ पर क्लाइमेट डिजास्टर से जो जहाँ पर क्षति हुई है उनको वित्तीय सहायता देने की बात की गई, लेकिन जिस फंड की बात की गई वो फंड की हालत आप देखेंगे तो ये फंड फिलहाल एकदम खाली है। तो यहाँ भी ये असफलता दिखाई दे रही है। इस प्रकार ये जितने सेगमेंट हैं जो लक्ष्य निर्धारित किए गए उसमें जाहिर हो रही असफलता इस बात को इंगित कर रही है कि jalwayu Parivartan की दिशा में हम हार रहे हैं। इस पर गंभीरता से विचार करने की आवश्यकता है। jalwayu Parivartan क्या है, इसका अर्थ, कारण और प्रभाव एक नजर डालते हैं इस पर भी। jalwayu Parivartan की अगर बात करें तो आपको पता होगा कि जलवायु और मौसम दो चीजें होती हैं। मौसम, बॉलीवुड का गाना सुना होगा आपने कि मौसम की तरह तुम भी बदल तो ना जाओगे। मौसम वो चीज है जो क्षणिक रूप से बदल जाता है, अभी धूप है अभी वर्षा हो गई। लेकिन जलवायु एक ऐसी चीज है जो कि लंबे समय तक दीर्घकालिक परिवर्तन उसमें होता है। तो अगर किसी जलवायु में लंबे समय तक एक औसत मौसम बना है तब तो ठीक हम मान रहे हैं, लेकिन उस जलवायु में अगर लंबे समय तक एक औसत मौसम नहीं बन रहा है, उसमें चेंज दिखाई दे रहा है, तो उसको हम कहेंगे कि वो जलवायु परिवर्तित हो रही है। वो लंबा समय कितना हो सकता है, तो उसके लिए अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग बातें कही गई हैं, लेकिन 30 वर्ष एक मानक माना जाता है कि अगर 30 वर्ष तक यह परिवर्तन होता है तो उसको jalwayu Parivartan मान लिया जाता है। क्या कारण है? तो कारण इसके दोनों हो सकते हैं, वो प्राकृतिक कारण भी हो सकते हैं, मानव जनित कारण भी हो सकते हैं। प्राकृतिक कारण मानव जनित कारणों से कहीं ना कहीं प्रभावित होते हैं, अगर कुछ एक कारणों को छोड़ दे तो। प्राकृतिक अगर गतिविधियों की बात करें तो समुद्री धाराएँ जैसे हो गई, इसके अलावा ज्वालामुखी हो गए, ज्वालामुखी विस्फोट से जो गैसें निकलती हैं वो भी इसके लिए जिम्मेदार होती हैं। 1815 में आप देखेंगे इंडोनेशिया में एक ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था। इस विस्फोट के परिणाम स्वरूप आप देखेंगे पश्चिमी जगत का तापमान इतना कम हो गया था कि उसके लिए एक शब्द यूज किया जाता है किलिंग समर फ्रॉस्ट।
ये प्राकृतिक घटनाएं हैं जिसकी वजह से ये सब प्रभाव होते हैं। समुद्री धाराएं भी इसको प्रभावित करती हैं, jalwayu Parivartan का कारक बनती हैं। आपको पता होना चाहिए कि इकहत्तर परसेंट भाग पर समुद्र है और समुद्र कार्बन सिंक का काम करते हैं, कार्बन को अवशोषित करने का काम करते हैं। अगर इन धाराओं में परिवर्तन होगा तो जलवायु को यह किसी न किसी प्रकार से परिवर्तित करेंगे। इसके अलावा पृथ्वी का झुकाव, महाद्वीपीय संवहन, मानवीय ये गतिविधियां हैं जो इसको jalwayu Parivartan को प्रभावित करती हैं। लेकिन बात यहां होगी, जिम्मेदारी से हम जिस बात को स्वीकार करेंगे वो ये है कि मानवीय गतिविधियां इस चीज को, jalwayu Parivartan को अगर प्रभावित कर रही हैं तो वो चिंता का विषय है। वो क्या ऐसी गतिविधियां हैं? तो शहरीकरण का बहुत ज्यादा होना, औद्योगिकीकरण का एक्सेस लेवल पर बढ़ जाना, एक्सट्रीम लेवल पर बढ़ जाना, इससे क्या होता है, कुछ ऐसी गैसें निकलती हैं जैसे sulphur dioxide, nitrogen dioxide, carbon dioxide और इस तरह की जहरीली गैसें जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ाती हैं। आपको पता होना चाहिए कि ग्रीन हाउस इफेक्ट एक ऐसा इफेक्ट है जिसमें सूर्य से आने वाली किरणें, अगर मान लीजिए सूर्य से आने वाला जो प्रकाश है वो इसके अंदर आता है। ग्रीन हाउस एक ग्लास की संकल्पना है जो पश्चिमी देशों में फोरियर ने 1824 में ही इसको पहचान लिया था, इस इफेक्ट को जोसेफ फोरियर ने। ये क्या होता है कि सूर्य से आने वाले प्रकाश को ये रोक, प्रकाश तो अंदर आ जाता है लेकिन इससे, इससे निकलने वाली ऊष्मा इससे नहीं निकल पाती है और अंदर का तापमान ज्यादा हो जाता है। ये जो गैसें हैं, ये जहरीली गैसें, विशेष रूप से CO2 क्या करता है, अगर उसकी मात्रा वातावरण में ज्यादा बढ़ जाएगी तो CO2 यही कार्य करेगा, सूर्य से आने वाली ऊष्मा को रोकने का कार्य करेगा और उसका परिणाम क्या होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट का परिणाम क्या होगा, इससे vaishvik tapan बढ़ेगा। ऊष्मा को रोक के रखने पर यहां का तापमान बढ़ जाएगा। सिंपल भाषा में आप ये समझें तो ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से global warming होगी और global warming होगी तो उसका परिणाम Climate Change के रूप में आपको देखने को मिलेगा। तो शहरीकरण और औद्योगिकीकरण वो मानव जनित क्रियाविधि है जो कि इसके लिए उत्तरदायी है। इसके अलावा वनोन्मूलन, वनों को काटना, आप देखें तो समुद्र के साथ साथ वन वो ऐसे, अ, एक हम कह सकते हैं कि हमारे पास ईश्वर का दिया उपहार है जो कि CO2 को ये भी सिंक करते हैं, उसको रोक के रखने का काम करते हैं। अगर वनों को काटा जाएगा तो CO2 की सांद्रता बढ़ेगी और इस तरह से पर्यावरण हमारा Climate Change के लिए बहुत आगे अग्रसर होगा। रासायनिक कीटनाशकों और उर्वरकों का अत्यधिक प्रयोग करने से भी इस दिशा में ऐसे क्रि-, उसमें क्रियाविधि होती है जिसकी वजह से वो गैसें, एमिशन उन गैसों का होगा और jalwayu Parivartan देखने को मिलेगा। क्या प्रभाव होता है, क्यों हम चिंतित हैं jalwayu Parivartan से? तो प्रभाव पर अगर नजर डालें तो समुद्री जल स्तर में वृद्धि होगी।
क्यों होगी? vaishvik tapan होगा तो ग्लेशियर्स पिघलेंगे, ग्लेशियर्स पिघलेंगे तो समुद्र का स्तर बढ़ेगा, और जब समुद्र का स्तर बढ़ेगा तो ऐसे द्वीपीय देश जो कि समुद्र में ही जिनकी अवस्थिति है उनके ऊपर संकट होगा, वहां की आबादी में विस्थापन देखने को मिलेगा और एक दूसरे से जुड़ी तमाम समस्याएं होती हैं। विस्थापन के बाद जहां वो जनसंख्या विस्थापित होगी उस जगह पर जनसंख्या का भार बढ़ेगा। इस तरह से वहां पर बेरोजगारी, खाद्य संकट, ये तमाम चीजें उभर कर सामने आएंगी। विशेष रूप से भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो लक्षद्वीप और अंडमान जो द्वीपीय हमारे क्षेत्र दिखाई दे रहे हैं, इन पर खतरा है। और 21वीं शताब्दी के अंत तक ऐसा माना जाता है कि 9 से 88 सेंटीमीटर तक समुद्री जल स्तर बढ़ जाएगा अगर यही गति चलती रही तो। इसके अलावा आप देखेंगे इसके प्रभाव के फलस्वरूप वर्षा, बाढ़, भूस्खलन और कृषि पर भी दुष्प्रभाव पड़ेगा। आज हम देखते हैं कि वर्षा का अनियमित होना, कहीं भी बाढ़ आ जाना, ऐसे क्षेत्र में जहां कभी वर्षा नहीं होती है वहां बाढ़ आ जाती है, ऐसे क्षेत्र में जहां पर वर्षा होती रही है वहां पर सूखा पड़ जाना, मतलब जलवायु में अनियमितता। अनियमितता का परिणाम क्या होगा? असंतुलन, और असंतुलन का रिजल्ट कहीं ना कहीं हमें भुगतना होगा। वनस्पति के पैटर्न में बदलाव होगा, कुछ पक्षी प्रजातियां विलुप्त हो जाएंगी और विशेषज्ञ कहते हैं कि पृथ्वी की एक चौथाई प्रजातियां 2050 तक विलुप्त हो जाएंगी। ये सभी jalwayu Parivartan का प्रभाव है। वर्ष 2008 में आप देखेंगे ध्रुवीय भालू की बात की जाती है कि ये उस सूची में जोड़ा गया जो समुद्र के स्तर में वृद्धि के कारण विलुप्त हो जाएगा, ऐसी संभावना बताई गई ध्रुवीय भालू के लिए। तो ये jalwayu Parivartan के कुछ ऐसे प्रभाव हैं जो आपको शॉर्ट टर्म में बताए गए हैं। वैसे इसके गहन प्रभाव हैं, एक लेक्चर में उसको व्याख्यायित करना संभव नहीं है। jalwayu Parivartan से निपटने के लिए वैश्विक प्रयास भी हुए हैं, भारत की ओर से भी प्रयास हुए हैं। कुछ महत्वपूर्ण प्रयास, अगर वैश्विक प्रयासों की बात करें तो jalwayu Parivartan पर अंतर सरकारी पैनल IPCC गठित किया गया। क्या है IPCC? तो jalwayu Parivartan पर यह अंतर सरकारी पैनल है और ये एक वैज्ञानिक आकलन करता है। ये संयुक्त राष्ट्र का वैज्ञानिक निकाय है। क्या होता है? तो इस संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम अर्थात यूएनईपी और डब्ल्यूएमओ विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा 1988 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। इसके अलावा दूसरा प्रयास संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन फ्रेमवर्क सम्मेलन यूएनएफसीसी किया गया। ये क्या है? तो ये एक अंतरराष्ट्रीय समझौता है, अर्थात विश्व के देशों ने मिलकर समझौता किया है और इसका उद्देश्य वायुमंडल में जो ग्रीन हाउस गैसें हैं, वही ग्रीन हाउस गैसें जो global warming के लिए जिम्मेदार हैं, Climate Change के लिए जिम्मेदार हैं, उनके एमिशन को, उनके उत्सर्जन को कैसे नियंत्रित किया जाए, उसके लिए यह समझौता किया गया। यह समझौता उन्नीस सौ बानवे के जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था उसमें यह किया गया। और यहीं से आपको बताएं कि कॉप जो बैठक होती है वो यहीं से इसकी शुरुआत होती है। इसी की वार्षिक बैठक को कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज अर्थात कॉप बैठक के रूप में कहा जाता है। इसी कॉप में जो पेरिस समझौता हुआ था वो cop-21 था, जो कि एक ऐतिहासिक समझौता माना जाता है।
cop-21, जो कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में हुआ था, और ये एक मील का पत्थर साबित हुआ Climate Change की दिशा में, क्योंकि यहीं पर जो दिसंबर 2015 में आयोजित हुआ था, jalwayu Parivartan से निपटने के लिए नए वैश्विक समझौते किए गए और इस दिशा में कुछ महत्वपूर्ण ठोस रणनीति बनाई गई, जिस पर हर अगले कॉप की बैठक में उसका विश्लेषण होता है, उस पर आगे की रणनीति तय की जाती है। jalwayu Parivartan पे भारत के कुछ प्रयास हुए। भारत भी jalwayu Parivartan को लेकर काफी सीरियस है, अपनी भागीदारी सुनिश्चित करता रहा है। jalwayu Parivartan पर राष्ट्रीय कार्य योजना की अगर बात करें एनएफपीसीसी, तो यह 2008 में यहां पर इंट्रोड्यूस किया गया और इस पे, इसमें आठ लक्ष्य, आठ मिशन इसमें शामिल किए गए थे। इसका भी उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य भी जागरूकता था, चाहे वो सरकारी सदस्य हो, प्रतिनिधि हो, चाहे विभिन्न एजेंसियां हो, वैज्ञानिक हो या भारत के अलग-अलग सेक्टर समुदायों से जुड़े हुए लोग हों, उनको कैसे jalwayu Parivartan की दिशा में अधिक से अधिक जागरूक किया जाए, इससे निपटने के उपायों को सुझाया जाए, इसके लिए ये प्रयास किया गया। हाल ही में आप देखेंगे कि राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित अगर योगदानों की बात करें तो राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान अर्थात intended nationally determined contribution INDC एक महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। इसमें भी प्रयास हुए। COP 26 जो हुआ था उसमें पंचामृत की घोषणा की गई। हर देश ने पेरिस समझौते में जो लक्ष्य निर्धारित किए गए थे उसके, अ, संदर्भ में अपनी प्रतिबद्धता जाहिर करते हुए तकरीबन 24 देशों ने अपने अपने घोषणाएं की, जिसमें कि भारत ने भी अपनी घोषणा की, जिसको पंचामृत घोषणा के नाम से जाना जाता है। साथ ही 2070 तक नेट शून्य एमिशन की बात की जाती है भारत की ओर से। 2030 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद के जो उत्सर्जन तीव्रता है उसको 45% तक कम करने का लक्ष्य भारत ने निर्धारित किया। फिर जीवन पर्यावरण के लिए जीवन शैली में सुधार हो, ये घोषणा हुई और सामान्य लेकिन विभेदित जिम्मेदारियों और संबंधित क्षमताओं का सिद्धांत दिया गया। तो भारत की तरफ से भी इस दिशा में प्रयास होते रहे। ये कुछ तथ्य थे वैश्विक और भारतीय प्रयासों के। अंत में हमारे परिपाटी है एक अभ्यास प्रश्न की, आपके सामने पटल पर अभ्यास प्रश्न है कि cop-28 का आयोजन कहां किया जाएगा? ऑप्शन है लंदन, दुबई, शर्म अल शेख या ग्लासगो। उम्मीद है आप इसका जवाब जरूर देंगे। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। धन्यवाद।